गीता में लिखा है, कृष्ण भगवान ने कहा है, विध्वंस ही नवनिर्माण की नींव होती है। हम यूक्रेन की बात करते हैं, हम यूक्रेन की समर्थन की बात करते हैं, तो आपको ये बात जान लेनी चाहिए कि यूक्रेन ने हमें कभी भी किसी भी मुद्दे पर साथ नहीं दिया है। चाहे हम पीओ की अलग करने की बात करें या फिर हम 1971 की वार करें या फिर हम 370 धारा हटाने की बात करें, हमको यूक्रेन ने कभी भी किसी भी मुद्दे पर साथ नहीं दिया है। और अगर हम रसिया की बात करें तो ये 1971 की वॉर में पूरी दुनिया को बता दिया है कि इंडिया और रसिया की मित्रता जो है ये क्या है। यही रसिया है जो कि 1971 की वॉर में अपना सबमरीन भेज के पूरी दुनिया को चैलेंज किया, दिखाओ तुम्हारे पास कितना पावर है। और अभी प्रेजेंट की हम न्यूज की बात करें आपको तो डे सिक्स वॉर का यूक्रेन जो है ये यूरोपियन यूनियन में जाके मिल चुका है। Hello everyone, welcome to Divine Education. देखिए मैटर क्या हुआ है कि ये जो नवीन नाम का जो बालक है ये कर्नाटका स्टेट का है, इसकी जो है मृत्यु हो गई है। ये बहुत ही दुखद घटना है इंडियंस के लिए कि इनका मृत्यु जो है वो हमारे लिए बहुत ही दुख की बात है। अब देखिए सीधा सीधा बात यह है, अब अब रसिया जो है बहुत आगे बढ़ चुका है और कीव जो यूक्रेन की राजधानी है वहां पे बहुत बड़ा हमला होने वाला है। अब देखिए भारतीय गवर्नमेंट ने यानी हमारे गवर्नमेंट ने ये जारी कर दिया है कि जो है जितने भी जो इंडियंस वहां पे फंसे हुए हैं उसको जल्द से जल्द इवैक्यूएट किया जाएगा, उनको जल्द से जल्द एयर लिफ्ट किया जाएगा। देखिए रशियन आर्मी ने अब जो किया है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्होंने आर्मी को जो है दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, है ना, अपने फोर्सेस को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। एक फोर्सेस को कहा कि आप रेड मार्क बनाओ और ऊपर से जो एयरफोर्स है वो यहाँ पे गोले बारूद जो है बरसाएंगे, है ना। उसके बाद देखिए हमारे जो इंडियंस भाई बहन हैं जो मेडिकल की तैयारी करने के लिए यूक्रेन गए हैं वो ऐसे हालात में फंसे हुए हैं, उनको छः-छः दिन तक खाना नहीं मिल रहा है। और ये जो आप नवीन को अभी देख पा रहे थे ये खाना लेने ही गए थे, वहां पे अचानक से बहुत बड़ा बम ब्लास्ट हो गया। आप इस तस्वीर में देख सकते हैं कि हमारे जो इंडियन भाई बहन हैं वो कैसे करके फ्लाइट में जा रहे हैं, है ना। अभी आपको ये बात पता होगा कि ये जब निकल रहे थे बॉर्डर से, हम अभी आपको मैप के जरिए जो है समझाएंगे कि ये जब बॉर्डर से निकल रहे थे तो उन टाइम, उस टाइम पे इन्होंने इंडिया का फ्लैग लगा रखा था और जब इन्होंने फ्लैग लगा रखा था तो फिर रशियन आर्मी जो है वो 40 किलोमीटर के रेडियस तक उन्होंने कोई सा भी बमबारी नहीं की, कोई सा भी हमला नहीं किया।
देखिए, हमारे इंडियन बच्चों के साथ जो प्रॉब्लम हो रही है, ये आप बॉर्डर एरिया देख रहे हैं, है ना। ये बेलारूस जो है ये रसिया का बहुत ही घनिष्ठ मित्र है, है ना। और उसके बाद जो यूक्रेन का एग्जिट पॉइंट है वो यहाँ पे पोलैंड है, वो रोमानिया है, है ना। ये दो रास्ते हैं। तो देखिए, जो बच्चे यहाँ पर फंसे हुए हैं, जो बच्चे यहाँ पर फंसे हुए हैं वो इस रोमानिया वाला बॉर्डर से निकल सकते हैं, वो इस पोलैंड वाले बॉर्डर से निकल सकते हैं। लेकिन मान लीजिए कि जो बच्चे यहाँ पे फंसे हुए हैं, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है वो 700 किलोमीटर है। तो आप सोच सकते हैं कि इतना बड़ा डिस्टेंस ट्रैवल करना, ना कोई ट्रेन चल रही है, कभी भी अटैक हो रहा है। ये जो रेड कलर का आप जो एरिया देख रहे हैं, ये सारे रशियन ने कैप्चर कर लिया था। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि क्रीमिया 2014 में ही अलग कर दिया था रसिया ने, है ना। तो हमारे इंडियन बच्चों के साथ दिक्कत ये आ रही है कि जो बॉर्डर के आसपास है वो इवैक्यूएट हो पा रहे हैं, लेकिन जो इस वाले एरिया में है वो नहीं हो पा रहे हैं। अब इंडियन गवर्नमेंट ने जो इनको इवैक्यूएट करने के लिए, इनको एयरलिफ्ट करने के लिए जो मिशन चलाया है वो है ऑपरेशन गंगा। और यूक्रेन का बच्चों का कहना है कि ये मिशन प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा है। इस मिशन को प्रॉपर तरीके से काम करने के लिए हमारे तीन मिनिस्टर जो है ये फॉरेन भी गए हैं। फॉरेन मतलब ये यूक्रेन भी गए हैं, वहां पे ये जो है कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द जो है हमारे बच्चे को लेके आया जाए। ये हमारे जो एविएशन मिनिस्टर हैं, ये देखिए, ये जो है ये रोमानिया गए हैं। ये किरण रिजिजू जो पहले स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे, ये स्लोवाकिया गए हैं। और हरदीप सिंह पुरी जो है ये हंगरी गए हैं। वीके सिंह जो है ये पोलैंड गए हैं। देखिए, फ्रांस की अगर हम अभी प्रेजेंट आपको कंडीशन बताएं तो इसकी पुतिन से बातचीत हो चुकी है, है ना। लेकिन ये जो न्यूज़ है ये चार दिन पुराना है। हम आपको बेसिकली डे वन से लेके जो हमने डे वन की वीडियो आपने देख रखी है, अगर नहीं देख रखी है तो आप लिंक पे जाएंगे और देखेंगे कि पूरा हिस्ट्री आखिर रसिया और यूक्रेन क्यों लड़ रहे हैं, है ना। उसमें मैंने पूरा एक एक चीज कवर किया है। उसके बाद देखिए, हम डे टू से डे सिक्स तक जो भी हुआ है एक सीक्वेंस में आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, फ्रांस ने क्या किया, फ्रांस ने यूक्रेन के समर्थन में आके कहा कि यूक्रेन को कोई हाथ नहीं लगाएगा, मैं अपना फोर्सेस भेज दूंगा, मैं अपना जो है युद्ध में उतर जाऊंगा, ऐसा फ्रांस ने कहा। तो फ्रांस क्या करता है, फ्रांस ने एक रसिया की शिप को कब्जे में ले लिया, है ना। उसके बाद क्या हुआ देखिए, उसके बाद यूरोपियन यूनियन ने जो है रसिया को साफ साफ कह दिया, है ना, साफ साफ कह दिया कि हम तुमको जो है सारे सैंक्शंस तुम पे लगाने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद ये शिप जो आ रहा था एक्चुअली ये पेरिस से लेके ये जो आप कैलिन वाला एरिया देख रहे हैं यहाँ पे आ रहा था। तो ये शिप किसका था? ये शिप था रसिया का, है ना। तो यूरोपियन यूनियन जो है ये साफ-साफ कह दिया कि हम आपको कोई ट्रेड करने के लिए नहीं देंगे, हम आपको कोई सा भी जो है एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने के लिए नहीं देंगे, ट्रांसपोर्ट करने के लिए नहीं देंगे, आपको शिप को, आपके शिप को रोका जाएगा। तो ऐसा करने वाला पहला देश फ्रांस जो है, इसने रसिया के शिप को जो है कैप्चर कर लिया, कब्जे में ले लिया। उसके बाद देखिए, उसके बाद जो बाइडन ने साफ-साफ कह दिया है कि तुम नाटो को मत छेड़ना, तुमने यूक्रेन को छेड़ा ठीक है, वो नाटो का मेंबर नहीं था इसलिए हम युद्ध में नहीं कूदे, लेकिन अगर तुम नाटो को छेड़ोगे, आप जानते हैं कि नाटो क्या है, तीस देशों का अलायंस है जिन्होंने कस्में खा रखी है कि एक पे भी अटैक होगा तो तीसों पे अटैक माना जाएगा, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स में है, आप जानते हैं। अब देखिए, अब हुआ यूं कि जो अब देखिए थोड़ा सा जापान की भी एंट्री हो चुकी है। जापान की एंट्री कैसे हुई है कि जब रसिया, है ना, जब रसिया और यूक्रेन जो है आपस में लड़ रहे थे, जब रसिया और यूक्रेन आपस में लड़ रहे थे तो इसका जापान का एक शिप पे भी जो है अटैक हुआ है, है ना। तो आप जान सकते हैं ये वही जापान है जो 1939 से 1941 तक पूरा दुनिया को कब्जे में लेने चला था, है ना। तो इसको शांत करने के लिए जो देश आया था उसने शांत क्या किसने किया था? शांत इसको यूएसए ने किया था, जो कि नागासाकी और हिरोशिमा करके, और इसने वापस से बाउंस बैक किया और अब ये शांति यानी शांत प्रिय देश है। अब देखिए, अगर जापान पे अटैक होता है, है ना, अगर जापान भी कूदता है तो फिर दिक्कत पड़ जाएगी, फिर ये वर्ल्ड वॉर के जो है पूरे की पूरे डायरेक्शन में ये मुद्दा जो है वर्ल्ड वॉर के डायरेक्शन में जा रहा है। अब जो ये न्यूज निकल करके आता है ये है स्विफ्ट से। यूएसए ने क्या किया, जैसे कि मैंने आपको पता था, जैसे मैंने आपको बताया भी है कि जो यूक्रेन को पूरी तरीके से भड़काने का काम जो है किसने किया, यूएस ने किया, प्रवोक किया कि तुम युद्ध में कूदो, हम तुम्हारे पीछे हैं। और जब युद्ध में कूदने की बारी आई तो फिर अमेरिका बोलता है कि आप नाटो का मेंबर नहीं हो। मैंने पिछले लेक्चर में भी आपसे ये चीजें जो है डिस्कस की है। अभी देखिए यूएसए ने क्या किया कि इसने कहा कि हम रसिया को पूरी तरीके से जो है फाइनेंशियल सैंक्शंस लगाएंगे, पाबंदी लगाएंगे। तो इसने पाबंदी लगाने के चक्कर में जो है इसने स्विफ्ट को बैन किया। ये स्विफ्ट आपकी गाड़ी नहीं है, है ना, ये स्विफ्ट मतलब है society for world wide inter bank financial telecommunication, ठीक है। ये देखिए स्विफ्ट के बारे में जो है हम कुछ जान लेते हैं कि आखिर ये बंद करने से रसिया को क्या नुकसान हो सकता है, क्या रसिया इससे पहले से ही जो है प्रिपेयर्ड था। देखिए ये यूरोपियन यूनियन के जो है लीडर है, इन्होंने जो है साफ-साफ अपने ट्वीट में कह दिया है कि हम रसिया को पूरी तरीके से नुकसान पहुंचाएंगे आर्थिक रूप से, ठीक है। अब देखिए स्विफ्ट क्या है, स्विफ्ट की अगर हम बात करें तो देखिए, जैसे कि आप एक बैंक से दूसरे बैंक पैसा ट्रांसफर करते हो, ठीक है, तो आपको जो सिक्योरिटी देने का काम करता है, सिक्योरिटी मतलब देखिए आप क्या करते हो, आप पैसे जो भेजते हो एक बैंक से दूसरा बैंक, तो बैंक का जो सिस्टम है, है ना, जो पैसा आपका यहां से यहां जा रहा है वही है स्विफ्ट, है ना। ये एक कोड प्रोवाइड करता है। सिंपल भाषा में अगर मैं आपसे बात करूं तो एक बैंक से दूसरा बैंक पैसा जाने के लिए जो सिस्टम पड़ती है, जो जरूरत पड़ती है सिस्टम की, या फिर एक देश से दूसरा देश जो हम ट्रांजैक्शन करते हैं वहां पे जो सिस्टम की जरूरत पड़ती है ना, जो कम्युनिकेशन सिस्टम की जरूरत पड़ती है वो है स्विफ्ट। अब मान लीजिए अगर स्विफ्ट बैंड हो जाता है, स्विफ्ट बंद हो जाता है, तो एक बैंक से दूसरा बैंक अगर पैसा ही नहीं जाएगा। समझ आ रहा है आपको, है ना। अब देखिए ये क्या है, ये 1973 में आया था, इससे 200 देश जो है जुड़े हुए हैं, 11,000 बैंक जो है इससे जुड़ा हुआ है, है ना। ये एक कोड प्रोवाइड करता है, ठीक है, जिससे एक बैंक से दूसरा बैंक या फिर एक देश से दूसरा देश जो है पैसा जाता है। इसकी कनेक्टिविटी गई मतलब पैसा नहीं जाएगा, उस देश की जो ट्रेड होगी, जो इंपोर्ट होगी, जो एक्सपोर्ट होगी वो रुक जाएगी, ठीक है। अब देखिए रसिया जो है, जैसे कि मैंने आपको कहा है, रसिया इससे भी आगे निकल चुका है, उसने पहले ही सब कुछ सोच रखा है। और देखिए लीडर का काम ही होता है कि आगे सब कुछ सोच के रखना, है ना। अब देखिए लीडरशिप में जो है यूक्रेन का जो प्रेसिडेंट है वो थोड़ा सा जो है उनका नेतृत्व ऐसा लग रहा है कि जब उनके पास कैपेबल नहीं थे वो, जब वो कैपेबल नहीं थे फिर उन्होंने वॉर को एक्सेप्ट क्यों किया, ठीक है, ये भी एक सवाल बन के आता है। उसके बाद देखिए ये चाइना का सिस्टम है, ये चाइना का सिस्टम है जो भी क्या करता है, एक बैंक से दूसरे बैंक को पैसा जमा करने में हेल्प करता है। रसिया जो है, रसिया जो है ये पहले ही इस सिस्टम पे आ चुका है। रसिया जो है ये पहले ही चाइना का जो है ये सिस्टम ले चुका है। उसके बाद रसिया का खुद का भी सिस्टम है जो कि स्विफ्ट को रिप्लेस कर सकता है, स्विफ्ट, स्विफ्ट के सब्स्टिट्यूट में आ सकता है, है ना। और चाइना भी जो है इस चीज को चाहता है कि रसिया उसका स्विफ्ट यूज करे, यानी उसका ये सिस्टम यूज करे, ट्रांजैक्शन सिस्टम को यूज करे। और देखिए उसके बाद क्रिप्टो करेंसी में जो है रसिया पहले ही आ चुका है, क्योंकि उसको पता था कि ये सैंक्शंस, ये पाबंदियां उस पर लग सकती है। अब देखिए जो यूक्रेन का प्रेसिडेंट है जेलेंस्की, ये अब सबके सामने हाथ फैला रहे हैं कि मुझे मदद कर दो, मुझे मदद कर दो। यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने जो है अ, इंडिया के प्रेसिडेंट से अपने जो बात किया, मोदी जी से, प्राइम मिनिस्टर से भी इन्होंने बात किया। अब देखिए ये सारे देशों के साथ जो है ये क्या कर रहे हैं, ये हेल्प मांगने की कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने नरेंद्र मोदी को कहा कि आप जो है रसिया को सपोर्ट ना करें यूएन की काउंसिल में। उसके बाद देखिए उसके बाद जो है इन्होंने फ्रांस के प्रेसिडेंट को कहा, मैक्रोन को कहा, किसने, यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने कहा कि आप भी हमारा मदद करने की कोशिश करें। उसके बाद जो है देखिए जर्मनी जो है, जर्मनी ने मौके पे चौका मार दिया। मौके पे चौका क्या मारा, जर्मनी ने एक जो है 1932 में एक वादा कर रखा था यूक्रेन से इसने कि हम कभी भी किसी के वॉर में जो है हथियार सप्लाई या बेचने की काम नहीं करेंगे। लेकिन जर्मनी ने जो है हथियार किसको दे दिया है, यूक्रेन को दे दिया। अभी ये न्यूज़ नहीं आया है कि बेचा है या सच में दिया है, है ना। तो ये बिजनेसमैन कंट्री है, ये बिजनेस की तरफ से सोचते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए ये अजरबैजान में जो है, अजरबैजान या, यानी देखिए ये जो जो मैप मैंने आपको दिखाया था रसिया का, इसके अगल बगल के जितने कंट्री है सबके सामने ये जो है जेलेंस्की हाथ फैला रहे हैं कि हमें मदद कर दो, हमें मदद कर दो, क्योंकि बाद में कोई ये नहीं बोल पाए, है ना, कि हमसे नहीं पूछा, हमसे नहीं पूछा, ठीक है। अब देखिए ये एक बहुत बड़ा हीरो देश निकल करके आता है, मैं मैप में आपको दिखा दूंगा अभी इसको। देखिए एस्टोनिया, इसने क्या किया, ये सबसे बड़ा हीरो बन के आया। इसने कहा कि हमने अपने पार्लियामेंट में ये घोषणा कर दिया है, है ना, ये पूरा का पूरा बोल दिया है कि जो भी सिटीजन जो है वो अगर जाना चाहता है यूक्रेन के हेल्प में, यूक्रेन के समर्थन में वो जा सकता है। मतलब ये सोच सकते हैं आपकी कितनी बड़ी बात है कि कोई एक देश जो है इसने पूरे के पूरे जो है अपने पार्लियामेंट में कह दिया, बिल पास कर दिया कि जो भी हमारे यहाँ के सिटीजन जो है वो अगर वॉर में जाना चाहते हैं तो वो जा सकते हैं। आप देख सकते हैं फिर से यहाँ पे कि ये सारे देश जो है, ये सारे देश से ये क्या कर रहे हैं, मदद मांगने की कोशिश कर रहे हैं। जो एस्टोनिया की हम बात कर रहे थे, जो एस्टोनिया की हम बात कर रहे थे वो यहाँ पर है, है ना, वो यहाँ पर है, ठीक है। इसके जस्ट साइड में लिथुआनिया जिसने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है, जो कि मैंने आपको, अगर आपको जानना है इस बारे में पूरा तो आप हमारा डिस्क्रिप्शन में आए और वहां पे जो है देख सकते हैं। अब देखिए जब जेलेंस्की सबके द्वार खटखटाने लग गए तो फिर जो देशों ने हेल्प किया है, आपको सुन के बड़ी ही हंसी आएगी, हो सकता है आपको तरस भी आए यूक्रेन पे, लेकिन देखिए किसी देश ने, मैं जितने भी देश का नाम लूंगा आपको, किसी देश ने अपने फोर्सेस नहीं भेजा। जो इसका रचयिता है, जो इस वॉर को कंडक्ट किया है यूएस, उसने भी अपने एक फोर्सेस नहीं भेजा। तो क्या भेजा है सर? देखिए स्वीडन ने क्या किया है, एंटी टैंक मिसाइल भेजा है अपना, ठीक है। उसके बाद देखिए जर्मनी ने अपना रॉकेट भेजा है, टैंक भेजा है, ठीक है। उसके बाद चेक रिपब्लिक ने क्या किया है, बुलेट भेजा है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने राइफल्स भेजा है, है ना, 3000 राइफल्स भेजा है। पुर्तगाल ने क्या किया है, इसने अपना सी थ्री राइफल्स भेजा है, ठीक है। मतलब ये देखिए आप, किसी ने भी अपना फोर्सेस नहीं भेजा। देखिए यूएस जो कि इसका रचयिता है, है ना, इसने बोला कि हम तुमको पैसे देंगे, कितना, 350 मिलियन।
ठीक है। अब देखिए यूएस ने साफ-साफ जो है भड़काने की कोशिश की है, आपको साफ-साफ मुद्दा क्लियर हो रहा होगा। यूएस चाहता तो रसिया में कूद भी सकता था इस मैटर में, लेकिन उसको पता है कि उसके फोर्सेस मरेंगे, उसके, उसका नुकसान होगा और ये बहुत बड़ा एक गेमर कंट्री है, है ना। अगर माइंड गेम खेलना सीखना हो, अपना स्वार्थ के बारे में सोचना हो तो यूएस से कोई सीखे, ठीक है। अब देखिए इसने साफ साफ कह दिया, कह दिया कि हम रसिया पे क्या लगाएंगे, पाबंदी लगाएंगे। और ये पाबंदी लगाने से इसका कोई नुकसान नहीं है, भले ही दुनिया को नुकसान है जो रसिया से सामान खरीदते हैं, जो रसिया से बेचते हैं, है ना। अब देखिए इजराइल ने गजब ही कर दिया, इस इजराइल ने स्लीपिंग बैग भेजा है, ठीक है, और यूरोपियन यूनियन जो है इसने कुछ पैसे भेजे हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए ये जो बोरिस जॉनसन है यूके का प्रेसिडेंट, इसने क्या कहा है, इसने कहा है कि हम जो है फ्यूचर में हेल्प करेंगे, ठीक है। और फ्रांस ने जो है क्या किया है, मिलिट्री इक्विपमेंट भेजा है, ठीक है, मिलिट्री इक्विपमेंट जो है भेजा है, ये आपको ध्यान रखना है। अब ये अखबार की कटिंग मैंने आपको लगा रखा है कि देखिए यूरोपियन यूनियन ने क्या किया है, अपना फाइटर जेट भेजा है, किसको काउंटर, काउंटर करने के लिए, मॉस्को को काउंटर करने के लिए। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि सर ये युद्ध जो है डे सिक्स तक पहुंच गया है, ये युद्ध जो है ये डे सिक्स तक पहुंच गया है, ये कब तक ही चलेगा, ये कब तक चलेगा, क्या कुछ शांति वार्तालाप नहीं होगा? अब देश जो है सब पढ़े लिखे हो चुके हैं, फिर भी हम वॉर का दरवाजा जो है खटखटा रहे हैं, है ना। तो देखिए इसका फर्स्ट राउंड का जो टॉक हुआ था वो बेलारूस में हुआ था, यहाँ पोलैंड बॉर्डर के पास, है ना। तो उस टॉक में जो है कोई सा भी बात निष्कर्ष निकल करके नहीं आया, है ना। दूसरा टॉक जो है सेकेंड राउंड का जो टॉक है, है ना, दो देशों के जो क्या प्रेसिडेंट आए थे, नहीं, प्रेसिडेंट ने किसी को भेजा था कि जाओ तुम बात करके आओ इनसे कि ये क्या चाहते हैं, है ना। तो देखिए यहां पे जो सेकेंड राउंड का टॉक है वो सेकेंड मार्च को होने वाला है, है ना, सेकेंड मार्च को होने वाला है। अब देखिए इसमें क्या निकल करके आता है, अगर कुछ अपडेट आता है तो आपको जरूर इन्फॉर्म किया जाएगा। अब देखिए फर्स्ट राउंड में, फर्स्ट राउंड में पुतिन ने कुछ ऐसी शर्त रखी जिसको नहीं मानना ही बेटर होगा, है ना। पुतिन ने तीन शर्त रखा कि जो है ये वॉर कब खत्म होगा। देखिए जब फर्स्ट राउंड की टॉक हुई तो फिर वहां पे जो है सामने वाला यानी यूक्रेन की तरफ से जो है उन्होंने कहा कि आपकी क्या शर्तें हैं जो कि हम मान ले तो आप ये वॉर जो है रोक दोगे। तो पुतिन ने जो स्टेटमेंट दिया है अब आप उसको सुनिए।
ये टॉक की आप जो है न्यूज़पेपर की, ये वर्ल्ड न्यूज़ का जो है कटिंग आप देख सकते हैं। देखिए ये शर्त किसका है, पुतिन का है। अब देखिए आपको एक बात पता होना चाहिए कि जब भी कोई देश हारता है तो फिर उस पे शर्त जो है की जाती है, है ना। जैसे जर्मनी हारा था, जर्मनी जो है हारा था वर्ल्ड वॉर सेकेंड में, तो इस पे बहुत सारी शर्तें रखी गई थी कि तुम सेना नहीं रख सकते, तुम ये नहीं कर सकते, तुम वो नहीं कर सकते, है ना। ऐसे शर्तें होती है जीतने वालों की। तो देखिए पुतिन ने क्या शर्त किया है कि तुम ये जो क्रीमिया वाला पार्ट है, है ना, इसको पूरा का पूरा रसिया का मान लो, ये पूरा का पूरा रसिया का है ऐसा तुम मान लो। पहला जो है शर्त पुतिन का। दूसरा शर्त जो है, जो कि माना नहीं जा सकता है किसी भी देश के द्वारा, है ना, दूसरा शर्त ये है कि अपना सेना हटा दो देश में से, अपना सेना हटा दो। उसके बाद तीसरा शर्त जो है उसने ये रखा है कि तुम जो है किसी और देश के जो है मेंबर नहीं बनोगे, जैसे यूरोपियन यूनियन, जैसे नाटो, ये किसी का मेंबर तुम नहीं बनोगे। तो इसको तो पहले ही तोड़ दिया, इसको यूक्रेन ने पहले ही तोड़ दिया। कैसे? यूरोपियन यूनियन जो है ज्वाइन करके, है ना। ठीक है, अब देखिए एक बात आपको पता होना चाहिए, एक बात आपको जो मैं बताने वाला हूं ध्यान रखिएगा इस बात को। देखिए जब रसिया अलग हुआ था तो यूक्रेन के पास जो है बहुत सारे क्या थे, यूक्रेन के पास जो है बहुत सारे न्यूक्लियर थे, है ना, न्यूक्लियर वेपन थे, ठीक है। उसके बाद जो है, लेकिन इसकी चाबी जो थी, इसकी जो की थी, ये सारी रसिया के पास थी, है ना, जो कि रसिया वाले पार्ट में आ गया था। और यूक्रेन वाले पार्ट में क्या रह गया था, सारे न्यूक्लियर मिसाइल्स रह गए थे, ठीक है। तो बिना चाबी का, बिना चाबी का मिसाइल्स लेके करेंगे क्या न्यूक्लियर, न्यूक्लियर ये यूक्रेन वाले, है ना। तो यूक्रेन वालों ने उस टाइम पे पूरी दुनिया में ये चर्चा चल रही थी कि जो है अपना मिसाइल्स न्यूक्लियर जो है वो बंद करो, रद्द करो, है ना। तो इसने पूरा दुनिया को डिसिप्लिन दिखाते हुए जो है सारे मिसाइल्स को डिस्ट्रॉय कर दिए, यानी रसिया को दे दिए, ठीक है। तो बात यह है कि यूक्रेन के पास जो है अभी एक भी न्यूक्लियर मिसाइल्स नहीं है, है ना। तो इसके पास क्या है, केमिकल मिसाइल्स है ना। केमिकल मिसाइल्स जो क्या करती है, अर्थ का टेम्परेचर को खुद ब खुद बढ़ा देती है और लोग गर्मी से मर जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इस मरने की वजह से जो रसिया को लॉस हुआ है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यूक्रेन को लॉस हुआ है, जो रसिया को लॉस हुआ है वो रसिया के इतने ट्रुप्स मारे जा चुके हैं, इतने प्लेन डिस्ट्रॉय हो चुका है, इतना हेलीकॉप्टर डिस्ट्रॉय हो चुका है, इतने आर्टिलरी पीसेस डिस्ट्रॉय हो चुका है, ड्रोन्स, फ्यूल्स, आप ये सब देख सकते हैं। लेकिन पुतिन आप जानते हैं कि ये पूरी तरीके से जो है मूड में आ चुका है, है ना। इसने क्या किया है, मेडिकल इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया है। इसने ये कह दिया है कि अगर न्यूक्लियर होगा तो हमारा पचास हजार सैनिक मारा जा सकता है, उसके लिए मेडिकल हॉस्पिटल बनाना शुरू कर दो। सब कुछ तैयारी इसकी हो रही है न्यूक्लियर वॉर के लिए।
ये देख सकते हैं आप, इन्होंने मेंटल प्रेशर क्रिएट करने के लिए यूक्रेन पे जो है पूरी तरीके से जो है पेपर पे जो है डायरेक्ट जो है आ गया है, हाई अलर्ट है ना, न्यूक्लियर वॉर के लिए पूरे के पूरे तैयार हैं। अब देखिए इनका, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि ये यूरोपियन यूनियन में जो है अभी जाके मिल चुके हैं, इनका आप फोटो दे सक, देख सकते हैं जब ये साइन कर रहे थे, है ना। अब देखिए हमारे मीडिया, जो मैंने बार बार मैं आपको मीडिया के बारे में बात करता हूं, उसका आज मैं आपको अभी प्रूफ देने वाला हूं। रसिया के जो रसिया इन इंडिया जो एम्बेसडर है, उन्होंने साफ साफ कह दिया है, मीडिया पे एडवाइजरी जारी कर दिया है कि आप लोग ऑब्जेक्टिव रहे, कुछ ना कुछ ना दिखाएं, बकवास ना करें, है ना। तो आप जानते हैं कि हमारे इंटरनेशनल जो मीडिया रैंकिंग है 142 नंबर पे है 180 देशों में से, है ना। तो मीडिया जो है, मीडिया को साफ साफ यहाँ पे रोस्ट कर दिया है रसिया वालों ने कि आप लोग गलत से गलत चीजें जो है दिखा रहे हैं, है ना। तो देखिए अब आज के लिए जो है हम इतना ही रखते हैं, फिर अगर अपडेट आता है तो हम आपको सारे दिन का जो है एक शॉर्ट सब कुछ जो भी इंपॉर्टेंट होगा वो हम आपको जो है प्रोवाइड कर देंगे। अगर आप रोज के देखने जाते हो तो बीस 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 मिनट आपको जो है देखना पड़ेगा, लेकिन हमने कवर किया है कि 2 से 6 दिन का वीडियो जो है आपका टाइम सेव हो और आपको ये जो है 15 से 20 मिनट में सब कुछ समझ आ जाए। अब देखिए जो बच्चे एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, जो बच्चे सीडीएस की तैयारी कर रहे हैं या फिर आईबीपीएस की तैयारी कर रहे हैं, हमारे यहाँ पे Divine Education में जो है आपको इंग्लिश का प्लेलिस्ट मिलेगा। जो इंग्लिश पढ़ना चाहता है, जैसे कि मैंने आपको कहा है कि आप जिंदगी भर जीके पढ़ लोगे, आप किसी भी टॉपर के पास जाओ, आप जिंदगी भर जीके पढ़ लोगे, फुल मार्क्स स्कोर नहीं कर पाओगे। लेकिन आपने इंग्लिश का जो अगर कट ऑफ क्लियर कर लिया बहुत अच्छी तरीके से, यानी अगर आप 100 नंबर के पेपर में सीडीएस में अगर 80 नंबर लेके आ जाते हो तो आपका सिलेक्शन पक्का है। अगर आप जानते हो कि एसएससी के पेपर में 250 नंबर का इंग्लिश रहता है, है ना, 200 नंबर का मेन्स रहता है, तो अगर आप किसी भी टॉपर का इंटरव्यू आप देखिए, वो कहीं ना कहीं इंग्लिश में स्कोर करना चाहता है, ठीक है। और इंग्लिश जो है पूरी तरीके से रूल्स है, और इस बात को मैं काटता हूं, इंग्लिश कुछ भी रूल्स नहीं है, ये सारे लॉजिक है। अगर आप रूल रटना नहीं चाहते हैं तो हमारे चैनल पे आए और यहाँ पे इंग्लिश का वीडियो देखें। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं आपसे दूसरे लेक्चर में।